हेलो एवरीवन, देखते हैं हम क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है, प्रकाश की किरण को पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए किससे गुजरना होता है? जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन है वो कब होता है? ठीक है, देखो वो होता है जब प्रकाश किरण डेंसर टू रेयर जाती है। ठीक है, यानी सघन माध्यम से कहाँ जाती है आपकी? विरल माध्यम में। ओके, अब देखो यहाँ आपको सघन देखना है फिर विरल। देखो कांच कैसा है? जल की अपेक्षा सघन है। ठीक है, यानी कांच से जल में जाएगी तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही हो जाएगा राइट आंसर। देखो जल से कांच, देखो जल क्या आपका रेयर, कांच क्या है आपका डेंसर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होता है? जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, देखिए क्वेश्चन है आपके पास, पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति विशिष्ट रूप से होती है, बताइए। ठीक है, वो क्या होती है? देखो आपकी तरंग तीन प्रकार की होती हैं, एक होती है आपकी अपश्रव्य, ठीक, एक होती है आपकी श्रव्य और एक होती है आपकी पराश्रव्य। ओके, अब देखिए जो पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है वो कहाँ होती है? बीस किलो हर्ट्ज से ऊपर होती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। श्रव्य के कहाँ से होती है? बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज तक होती है। बीस से कहाँ होती है? बीस हज़ार हर्ट्ज तक होती है या बीस किलो हर्ट्ज तक होती है। ओके, अपश्रव्य कहाँ होती होती है? बीस हज़ार हर्ट्ज से कम। ठीक है, तो पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? बीस हज़ार हर्ट्ज से या बीस किलो हर्ट्ज से ऊपर होती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट आपका, जन्म से पहले शिशु का लिंग किसके द्वारा सुनिश्चित होता है? बताइए। तो किसके द्वारा होता है वो? पिता के शुक्राणु से होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट है, ऊष्मा का वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने के लिए प्रयोग किया जाता है। जो आपकी ऊष्मा है उसे वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने के लिए प्रयोग किया गया जाता है। कौन सा यंत्र होता है वो? तो होता है कौन सा? थर्मोकपल यंत्र। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है मधुमक्खी पालन को कहते हैं। बताइए जो मधुमक्खी पालन है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं क्या? एपीकल्चर। ठीक है, एपीकल्चर किसका है? मधुमक्खी पालन का। ठीक है, एग्रीकल्चर आप समझ रहे हैं, ठीक है, ये कृषि से संबंधित है। ठीक है, देखिए सेरीकल्चर क्या होता है आपका? रेशम का पालन। ठीक है, रेशम पालन क्या होता है आपका? सेरीकल्चर। ठीक है, तो मधुमक्खी पालन किसे कहते हैं? Apiculture. Option number two right हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट है आपका वायुमंडल में जल वाष्प की मात्रा मापी जाती है। बताइए किस रूप में मापी जाती है? ठीक है, जल वाष्प होता है वो आर्द्रता के रूप में मापा जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समय अवधि बताओ क्या होगी। जो पेंडुलम है चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समय अवधि बताइए, उतनी ही रहेगी, घटेगी, शून्य हो जाएगी या बढ़ेगी? तो चंद्रमा पर ले जाने पर क्या हो जाएगा? बढ़ेगी। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट है आपका सूची फर्स्ट एवं सूची सेकंड को सुमेलित करके सही कूट का चयन कीजिए। देखो सूची फर्स्ट है आपकी और सूची सेकंड है।
देखिए यहाँ कुछ कार्बन, देखो ये तीनों क्या हैं, कार्बन के अपर रूप हैं, ये उनकी संरचना है। बताइए, देखिए जो षटकोणीय वलय की परतदार संरचना होती है वो किसकी होती है, आपकी ग्रेफाइट की होती है, ठीक है। तो ये फर्स्ट हो जाएगा। देखो त्रिविम में चतुष्कोणीय संरचना किसकी होती है, वो होती है आपकी हीरे की, ठीक। ये आपका सेकंड हो जाएगा, ठीक है। देखिए फुटबॉल की आकृति की क्या होती है, फुलरीन, यानी ये सी हो जाएगा, ठीक है। देखिए षटकोणी किसकी होती है, ग्रेफाइट, चतुष्कोणीय हीरे की, और फुटबॉल की आकृति फ्लोरीन की होती है, ठीक है। फ्लोरीन, ठीक है, फ्लोरीन होगा या फ्लोरीन होगा, ठीक है। तो ये कार्बन के तीनों क्या हैं, अपर रूप हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका पानी और चाक, जिसे हम खड़िया बोल देते हैं, के मिश्रण को पृथक किया जा सकता है। बताइए कौन सी विधि है इसमें से जो पानी और चौक के मिश्रण को अलग कर सकता है, ठीक है। तो कौन सी विधि है वो, अवसादन विधि, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में बताइए क्या होता है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, देखो संतृप्त में सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है। असंतृप्त में क्या होता है आपका, उसमें डबल बॉन्ड हो सकता है और ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है, ठीक। ये क्या है, ये संतृप्त के लिए है, ठीक, ठीक है। और ये किसके लिए आपका, असंतृप्त के, ठीक, ठीक है। सिंगल बॉन्ड किसमें होता है, संतृप्त में, और डबल या ट्रिपल बॉन्ड किसमें होता है, असंतृप्त में, ठीक है। तो देखिए द्विबंध पाए जाते हैं, सही है। केवल एकल बंध नहीं, ये नहीं होगा। चतुष्फलक नहीं। कार्बन और कार्बन के मध्य कोण इतना होता है, नहीं। देखिए इसमें द्विबंध पाए जाते हैं, ठीक है, यानी द्विबंध भी सही है और ट्रिपल बॉन्ड भी सही होगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, देखिए नेक्स्ट आपका प्रकाश संश्लेषण की अंधकार अभिक्रिया होती है, बताइए किसमें होती है? तो वो होती है किसमें? स्ट्रोमा में, ठीक है, हरित लवक के स्ट्रोमा में अंधकार अभिक्रिया होती है। ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका कीट परागण होता है, बताइए कीट परागण किसमें होता है? तो किसमें होता है वो? साल्विया में होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा। ठीक, देखो मक्का में कौन सा परागण होता है आपका? वायु परागण, ठीक है। और वेलिसनेरिया में कौन सा होता है आपका? जल परागण, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा, ठीक है। कीट परागण किसमें कहाँ होता है? साल्विया में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका जल के उपचार में चारकोल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है, बताइए, ठीक है, किस रूप में किया जाता है? अधिशोषक के रूप में, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका, पायसीकारक एक एजेंट है जो, बताइए इसमें क्या करता है वो, ठीक है, तो क्या करता है वो? पायस को स्थायी कर देता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका, जब चींटियां काटती हैं तो वे अंतःक्षेपित करती हैं, बताइए क्या करती हैं? क्या करती हैं वो? फॉर्मिक अम्ल छोड़ देती हैं, ठीक है। फॉर्मिक अम्ल का फॉर्मूला होता है H C double O H, ठीक है, कौन सा होता है? फॉर्मिक अम्ल का फॉर्मूला होता है, ठीक है। नेक्स्ट बताइए एंजाइम क्या होते हैं? एंजाइम क्या होते हैं? एक प्रकार के आपके प्रोटीन होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है आपका, चींटी अपने चारों ओर की वस्तुओं को देख सकती है क्योंकि, बताओ क्यों देख सकती है? उसकी संयुक्त आंखें हैं, ठीक है, उसकी कंपाउंड आंखें हैं, ठीक है। Option number first four right हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका, यदि 140 वोल्ट यानी आपको वी दे रखा है 140 वोल्ट विभवांतर वाले विद्युत उपकरण द्वारा 12 कूलाम यानी आपको क्यू दे रखा है 12 कूलाम को आवेशित प्रवाहित होता है तो उपकरण में व्यय ऊर्जा का मान होगा, ठीक है। आपको डब्लू निकालना है, ठीक है। तो डब्लू बराबर क्या होता है आपका वी इंटू क्यू, ठीक है। देखो लगा दो तो डब्लू बराबर क्या हो जाएगा आपका 140 और मल्टीप्लाई में 12, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये 1680 जूल, ठीक है, 1680 जूल, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा, ठीक है। आपको फॉर्मूला याद रखना है, डब्लू बराबर वी क्यू, जहाँ डब्लू कार्य है, वी विभवांतर है और क्यू आवेश है आपका, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका, निम्न कण एक ही गति ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, ठीक है। इन सभी कणों की क्या है आपकी गति ऊर्जा समान है, उनमें से सबसे अधिक संवेग किसका है, ठीक है। देखो संवेग का फॉर्मूला होता है P बराबर एम वी, ठीक, P बराबर एम वी, जहाँ एम क्या आपका मास यानी द्रव्यमान, वी वेग, ठीक है। अब देखिए इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, ड्यूट्रॉन और अल्फा कण। देखिए अल्फा कण पर, अल्फा कण का सबसे अधिक द्रव्यमान होता है। देखिए जितना अधिक द्रव्यमान होगा उतना अधिक संवेग होगा, ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा, क्योंकि इसका एम क्या है, इसका अधिकतम है, ठीक है। अल्फा कण का इनकी अपेक्षा द्रव्यमान अधिक होता है, ठीक है, इसलिए अधिक संवेग किसका होगा, अल्फा कण का। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है आपका, अरक्तता जिसे हम एनीमिया भी बोल देते हैं, में निम्नलिखित में से किसकी मात्रा कम हो जाती है? ठीक है, एनीमिया में किसकी मात्रा कम हो जाती है, तो किसकी हो जाती है वो, हीमोग्लोबिन की, ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका एमनियोसेंटेसिस किसकी विधि का नाम है, बताइए। तो किसका है, गर्भ में शिशु के स्वास्थ्य की दशाओं का पता लगाने के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट होगा, ठीक है। इसकी सहायता से ही हम जेंडर पता करते हैं, ठीक है, या यानी लड़का है या लड़की है, ठीक है। इसी विधि द्वारा हम क्या पता करते हैं कि किसी के लड़का है या लड़की, लेकिन लोग इसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए इस पर बैन लग गया है, ठीक है। तो क्या होगा, गर्भ में शिशु के स्वास्थ्य की दशाओं का पता लगाने के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट ठीक है, देखो पंद्रह किलोग्राम द्रव्यमान यानी एम क्या है, इतना है आपके पास पंद्रह किलोग्राम का एक केला छः मीटर प्रति सेकंड के, देखो यानी वेग कितना है इसका, छः मीटर प्रति सेकंड के वेग से एक समान वेग से गतिशील है।
गोले की गतिज ऊर्जा कितनी होगी? ठीक है, यहाँ केला नहीं होगा, यहाँ गोला होगा। ठीक है, तो गोले की गतिज ऊर्जा कितनी होगी? ठीक है, देखो के बराबर क्या हो जाएगा आपका, फॉर्मूला होता है गतिज ऊर्जा का एक बट्टे दो एम वी स्क्वायर। ठीक है, देखो फॉर्मूले में रख दो, के बराबर कितना आ जाएगा आपका, देखो एक बट्टे दो एम की वैल्यू कितनी है आपकी पंद्रह, और वी स्क्वायर हो जाएगा यानी छः इंटू छः और दो तिया छः। ठीक है, अब उसकी गुणा कर दो, पैंतालीस इंटू छः। ठीक है, तो कितना आ जाएगा आपका, ठीक है दो सौ सत्तर जूल। ठीक है, कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर जूल। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, देखिए क्वेश्चन है आपका, किसी परमाणु के नाभिक में ग्यारह प्रोटॉन एवं बारह न्यूट्रॉन हैं, इस परमाणु के उदासीन स्थिति में इलेक्ट्रॉन की संख्या एवं द्रव्यमान संख्या क्या होगी? देखिए प्रोटॉन कितने हैं आपके ग्यारह। ठीक है, देखिए किसी परमाणु में जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन, यानी इलेक्ट्रॉन भी कितने हो गए आपके, ठीक है, इलेक्ट्रॉन भी कितने हो गए आपके ग्यारह। ठीक है, देखो ऑप्शन नंबर फोर्थ और फर्स्ट तो होगा नहीं। ठीक है, इलेक्ट्रॉन पूछे ना और द्रव्यमान संख्या। देखो द्रव्यमान संख्या क्या होती है, देखो द्रव्यमान संख्या कैसे निकालेंगे, देखो द्रव्यमान संख्या क्या होती है आपकी, प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। देखो प्रोटॉन कितने हैं आपके पास ग्यारह प्लस देखो न्यूट्रॉन की संख्या आपको दे रखी कितनी बारह, इसमें बारह और जोड़ दो कितने हो जाएंगे आपके ट्वेंटी थ्री। ठीक है, द्रव्यमान संख्या कितनी आ गई आपकी ट्वेंटी थ्री। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड राइट हो जाएगा। ठीक है, इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी आपकी ग्यारह और द्रव्यमान संख्या तेईस। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, किसी विद्युत मोटर की सामर्थ्य सात पॉइंट पाँच किलोवाट है, यानी पी कितनी है आपकी? सात पॉइंट पाँच किलोवाट, ठीक है, किलो वाट, इसको वाट में चेंज कर लो तो कितना हो जाएगा आपका? पिचहत्तर सौ वाट, ठीक है। एक हज़ार से गुणा कर देंगे, ठीक है, एक दशमलव से कट जाएगा एक जीरो, ठीक है, तो पिचहत्तर सौ वाट हो जाएगा। अब देखिए इसे आठ घंटा, यानी टी कितना दे रखा आपका? आठ घंटे, ठीक है, और समय कितना है? पंद्रह दिन, यानी दिन कितने आपके? पंद्रह डेज, ठीक है। अब देखिए तब कितने यूनिट विद्युत ऊर्जा व्यय हुई। देखिए यूनिट का फॉर्मूला होता है, ठीक है, यूनिट का फॉर्मूला क्या होता है? P into T into D, यानी पावर, टाइम और आपके डे अपॉन के एक हज़ार, ठीक है। तो यूनिट की संख्या निकल आएगी आपके पास। देखो अब तो यूनिट बराबर कितनी आ जाएंगे आपकी, देखो पी की वैल्यू कितनी है? पिचहत्तर सौ, टी कितना आपका? आठ, दिन कितने आपके? पंद्रह, ठीक है। अब अपॉन में क्या कर देंगे? एक हज़ार, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा? नौ सौ यूनिट, ठीक है, नौ सौ यूनिट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। आपको फॉर्मूला याद रखना है, यूनिट बराबर क्या होता है? पी टी और डी अपॉन के एक हज़ार, ठीक है। आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। थैंक।